दोस्तों एट ए टाइम यूएस का बाजार और रशिया का बाजार बहुत तेजी से क्रैश होते हुए हमें देखने को मिल रहा है। लेकिन अगर इंडियन StockMarket की पोजीशंस देखें तो वो यूएस और रशिया के कंपैरिजन में काफ़ी अच्छी हमें देखने को मिल रही है, काफ़ी बेटर सिचुएशन में देखने को मिल रही है। और इसी बीच आज के दिन यूनियन मिनिस्टर हरदीप सिंह पुरी की तरफ से एक बड़ा स्टेटमेंट निकल कर आ रहा है। यहाँ पर सबसे पहले आप डेट और टाइम कंफर्म कर सकते हैं। और इस स्टेटमेंट के आने के बाद में जो अभी के टाइम पर इंडिया के लिए सबसे चैलेंजिंग टास्क था, जैसा कि आपको बताया कि इंडिया 85% जो डिपेंडेंसी है ऑयल की रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए वो विदेशों पर ही निर्भर करता है। यानी कि हम 85% तक की जो हमारी डिमांड है जो क्रूड ऑयल की, उसे हम फुलफिल करते हैं ऑयल को इंपोर्ट करके। तो अभी रिसेंटली जो 5 अक्टूबर के दिन हमें ओपेक की मीटिंग होते हुए देखने को मिली थी, जिसमें डिसीजन लिया गया था कि अब क्रूड ऑयल का जो प्रोडक्शन है उसे लिमिटेड कर दिया जाएगा, कट कर दिया जाएगा, क्योंकि इन्फ्लेशन बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, जिस कारण से यहाँ पर इंडिया के लिए एक बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग टास्क था कि इंडिया अपनी डिमांड को फुलफिल कैसे करेगा। तो उसी को लेकर आज के दिन यूनियन मिनिस्टर हरदीप सिंह पुरी की तरफ से जो स्टेटमेंट निकल कर आया है वो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव देखने को मिल रहा है। उन्होंने क्लियरली यहाँ पर कह दिया है कि इंडिया जिस भी देश से ऑयल खरीदना होगा, चाहे वो रशिया हो या फिर कोई और कंट्री हो, सऊदी अरेबिया हो या कोई और कंट्री हो, उससे वो ऑयल खरीदेगा और कोई भी उसे मना नहीं कर सकता है। आपको पता हो तो बीच में यूएस की तरफ से यहां पर इंडिया और रशिया के बीच में जो क्रूड ऑयल को लेकर डील साइन हुई थी, जो रशियन ऑयल को लेकर डील साइन हुई थी, उसमें यूएस की तरफ से यहां पर क्लियरली कहा गया था कि इंडिया रशिया से ऑयल नहीं खरीदेगा। लेकिन अब आप देख सकते हैं यहां पर काफी बड़ा स्टेटमेंट हमें आज के दिन आते हुए देखने को मिल रहा है। Union minister of petroleum and natural gas Hardeep Singh Puri said on Friday that the Indian government has a moral duty of provide energy to its citizen and it will continue to buy oil from wherever it has to. यानी कि जहां से भी वो खरीदना चाहेगा ऑयल, जहां पर भी उसको डिस्काउंटेड प्राइस में ऑयल मिलेगा वहां से वो खरीदेगा। Asserting that no country has told India to stop buying oil from Russia. तो यहां पर क्लियरली इंडिकेशंस दिया गया है यूएस को कि यूएस भी अब हमें मना नहीं कर सकता है। इस प्रकार से क्रूड ऑयल के प्राइसेस कंटिन्यूसली बढ़ रहे हैं। आप देख सकते हैं क्रूड ऑयल के प्राइसेस में काफी बड़ी तेजी देखी जा सकती है। यहां पर लेटेस्ट क्रूड ऑयल के नंबर्स की बात करें तो ब्रेंट क्रूड ऑयल के प्राइसेस में अगेन हमें लगभग साढ़े तीन से पौने चार प्रतिशत की तेजी देखने को मिल रही है। और जो ब्रेंट क्रूड ऑयल के प्राइसेस पूरे सितंबर के महीने में लगभग 100 डॉलर के नीचे रहे, वो अब अगेन हमें 100 डॉलर के अबव जाते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो इसी बीच ये जो आज के दिन न्यूज़ निकल कर आई है हरदीप सिंह पुरी की तरफ से, ये डेफिनेटली न्यूज़ काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव देखने को मिल रही है और इससे इंडियन StockMarket के ऊपर एक काफ़ी ज़्यादा बूस्ट हमें देखने को मिल सकता है। अगर आप इंडियन कॉर्पोरेट्स भी देखेंगे, जितनी भी एम काम कर रही है, जितनी भी इंडस्ट्री एरिया में इंडस्ट्री काम कर रही है, उसमें मैक्सिमम के अंदर जो रॉ मटेरियल्स है उसमें क्रूड ऑयल की रिक्वायरमेंट भी होती है। लाइक अगर पेंट सेक्टर की बात कर लें, साथ ही साथ अगर हम एफएमसीजी सेक्टर की बात कर लें तो वहाँ पर क्रूड ऑयल की रिक्वायरमेंट काफ़ी ज़्यादा होती है और उस रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए जो स्टेटमेंट निकल कर आया है वो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है। अब बात करें कि कल के दिन हमें यूएस के बाजार में तो काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिली। डाउ जोन्स के अंदर लगभग दो से ढाई परसेंट की बड़ी गिरावट देखने को मिली, 600 पॉइंट से भी ज़्यादा की गिरावट हमें डाउ जोन्स के अंदर देखने को मिली। तो बात करें कि निफ्टी के लिए क्या इंपॉर्टेंट यहाँ पर पोजीशंस रहने वाली है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि वीकेंड में जो भी न्यूज़ निकल कर आएगी वो डिपेंड करेगी कि मंडे के दिन मार्केट कैसे रिएक्ट करेगा। अभी के टाइम पर जो भी न्यूज़ है वो पॉजिटिव वे में ही है, तो जिस कारण से निफ्टी के लिए सत्रह हज़ार रुपये का सपोर्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। और अगर यहाँ पर रेजिस्टेंस की बात करें तो पहला रेजिस्टेंस सत्रह हज़ार छः सौ रुपये का और दूसरा रेजिस्टेंस सत्रह हज़ार आठ सौ बीस रुपये का आपको लेकर चलना है। चलिए अब बात कर लेते हैं कुछ पर्टिकुलर स्टॉक्स के बारे में जहां पर कुछ बड़ी अपडेट्स हमें देखने को मिल रही है। सबसे पहले बात कर लेते हैं आईटीसी लिमिटेड के बारे में, जहां पर लास्ट ट्रेडिंग सेशन की बात करी जाए तो यहां पर अगर गिरावट के प्रतिशत को नोट करें तो 0.65% की गिरावट हमें देखने को मिल रही है, यानी कि ऑलमोस्ट दो रुपये बीस पैसे की गिरावट हमें आईटीसी के अंदर देखने को मिल रही है। लेकिन फाइनली आईटीसी के अंदर जिस ऑफिशियल अनाउंसमेंट का आपको काफी टाइम से इंतजार था, जो कि कंपनी के क्वार्टर टू के रिजल्ट से रिलेटेड है, उसकी डेट कंपनी ने यहां पर डिक्लेयर कर दी है। 20 अक्टूबर 2022 के दिन हमें आईटीसी के क्वार्टरली रिजल्ट देखने को मिलेंगे, जहां पर कंपनी अपने सभी सेगमेंट यानी कि इनका जो एफएमसीजी का सेगमेंट है, सिगरेट का बिजनेस है, होटल बिजनेस है, साथ ही साथ एग्रीकल्चर का बिजनेस है, सभी के नंबर्स यहां पर डिक्लेयर करेगी। और इसी बीच हमें यहां पर कंपनी की तरफ से यानी कि आईटीसी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की तरफ से डीमर्जर को लेकर भी कुछ बड़ी अपडेट्स आते हुए देखने को मिल सकती है। तो 20 अक्टूबर के दिन कंपनी के जैसे ही फाइनेंशियल नंबर्स डिक्लेयर कर दिए जाएंगे, आपको हमारे Telegram Channel और हमारे यूट्यूब चैनल से अपडेट कर दिए जाएंगे। बात करें आईटीसी के अंदर अगर आपने निवेश कर रखा है तो तीन सौ रुपये के स्टॉप लॉस को ध्यान में रखते हुए यहां पर आप अपनी पोजीशंस को होल्ड करते हुए चल सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं अनदर कंपनी के बारे में, जहां पर आप देख पाएंगे 31 अक्टूबर 2022 के दिन कंपनी ने यहां पर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग बुलाई है, जिसके अंदर सबसे पहले कंपनी अपने क्वार्टर टू यानी कि 30 सितंबर 2022 के क्वार्टर टू के रिजल्ट यहां पर डिक्लेयर करेगी और साथ ही साथ कंपनी यहां पर सब डिवाइडेड यानी कि स्टॉक स्प्लिट को लेकर भी अनाउंसमेंट करने वाली है। जिस कंपनी की मैं यहां पर बात कर रहा हूं ये कंपनी केमिकल सेक्टर से बिलोंग करती है। कंपनी का नाम भी आप देख सकते हैं, कंपनी का नाम है Vishnu chemicals limited. Vishnu chemical limited की अगर हम लास्ट फाइव डेज की यानी कि लास्ट वीक की अगर परफॉर्मेंस को चेक करें तो लास्ट वीक में कंपनी ने ऑलमोस्ट छः प्रतिशत के रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं। वहीं अगर हम इस कंपनी को कंप्लीट रिव्यू करें, कंप्लीट एनालिसिस करें तो आप देख सकते हैं कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी 1989 में, यानी कि कंपनी काफ़ी लॉन्ग लाइफ यहाँ पर हो चुकी है। साथ ही साथ अगर हम इस कंपनी के बिजनेस को समझें तो कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करती है, मार्केटिंग करती है, एक्सपोर्ट करती है। किस चीज़ का?
क्रोमियम केमिकल्स का और बरियम कंपाउंड का अक्रॉस द वर्ल्ड, यानी कि पूरे वर्ल्ड में देखने को मिलता है इनका बिजनेस। साथ ही साथ अगर इनके बिजनेस की बात करें तो इनका जो हेड ऑफिस है वो हमें हैदराबाद में देखने को मिलता है। कंपनी रिसेंटली 12 इंडस्ट्री को रन कर रही है और लगभग सत्तावन कंट्रीज में हमें इनका काम देखने को मिलता है। सत्तावन देशों में कंपनी अभी तक अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है। वहीं अगर इस कंपनी के कुछ इंपॉर्टेंट नंबर्स को भी बात करें तो यहाँ पर विष्णु केमिकल्स के अगर आप return on capital employed and return on equity percentage देखेंगे तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग हमें देखने को मिलते हैं। बीस प्रतिशत से ज़्यादा का इसका आरओसी और आरओई देखने को मिलता है, जो कि एक मिड स्मॉल कैप कंपनी के लिए काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है। उसके पीछे की वजह है कि कंपनी काफ़ी शानदार रिजल्ट मेंटेन करते हुए आ रही है। यानी कि अगर आप पिछले चार क्वार्टर के रिजल्ट देखेंगे कंपनी के तो कंपनी का जो प्रॉफिट है वो कंटिन्यूसली हमें ग्रो होते हुए देखने को मिल रहा है और साथ ही साथ कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन परसेंटेज है उसमें भी काफ़ी अच्छी तेजी हमें देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल कंपनी की परफॉर्मेंस तो काफ़ी अच्छी है, फाइनेंशियली भी और टेक्निकली भी। साथ ही साथ इस कंपनी की शेयर होल्डिंग्स पैटर्न भी हमें काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है, जहां पर प्रमोटर्स का स्टेक 75% का देखने को मिलता है, एफआईआई का यहां पर थोड़ा बहुत स्टेक देखने को मिलता है और बाकी का स्टेक रिटेल इन्वेस्टर्स के पास में देखने को मिलता है। वहीं अगर हम इस कंपनी के यहां पर अगर कंपाउंडिंग सेल्स ग्रोथ देखें पिछले 10 साल की तो कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस है ये कंपनी, साथ ही साथ प्रॉफिट ग्रोथ भी इस कंपनी की काफ़ी अच्छी है। और अगर आप इस कंपनी का लास्ट टेन ईयर्स का सीएजीआर रेशियो देखेंगे तो वो भी 46% का हमें देखने को मिलता है। वहीं अगर रिटर्न ऑन इक्विटी परसेंटेज की बात करें तो वो भी कंपनी ऑलमोस्ट 10% से अबव ही मेंटेन करते हुए आ रही है। तो ओवरऑल विष्णु केमिकल्स भी आपके लिए एक बेस्ट चॉइस हो सकती है यदि आप केमिकल सेक्टर कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो। तो उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अनदर किसी इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ। तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।